देखिए बात होगी angle of intersection of two curves, मतलब दो कर्व अगर एक दूसरे को कट कर रहे हैं तो उनके बीच एंगल कितना होगा। अब प्रॉब्लम हमने ये पढ़ा है कि अगर दो लाइंस हैं मान लिया और उनके स्लोप्स हैं एम वन और एम टू और उनके बीच एंगल थीटा है, तो हमने क्या पढ़ा है, tan theta is equal to M one minus M two upon one plus M one into M two, यही पढ़ा ना आपने। लेकिन कर्व के बारे में हम क्या करें, तो देखिए कर्व के बारे में हम क्या करते हैं, हमने इंटर में वो भी पढ़ा है। अगर कोई कर्व है तो पहले तो आप ये देखो कि वो कर्व किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, इधर। तो मान लिया हमने कहा ये दो कर्व है, एक ये कर्व है और एक मान लेते हैं दूसरा कर्व ऐसा बना लो, ऐसे बना लो, ऐसे एक ही तरफ बनाओ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, नहीं तो वो गड़बड़ करेगा, टेंजेंट उल्टी आ जाएगी ना। कर्व जैसे हमने बनाया वैसे ही बनाओ, एक कर्व ऐसे बनाओ, एक कर्व ऐसे बनाओ। नहीं कर्व कैसा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि जैसा बना रहे वह हम ही सही है। इस कर्व का इक्वेशन को दिया होगा r is equal to function of theta, ये भी हो रहा होगा और ये भी r is equal to function of theta रहा होगा, और इस पॉइंट पर दोनों क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम चूंकि बात कर रहे हैं Polar form की, तो यानी कि इस पॉइंट पर ये है पोजीशन वेक्टर, ये रेडियस वेक्टर, और ये एंगल कितना है, थीटा है। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, आर कामा थीटा। तो हम करेंगे क्या, इस पॉइंट पर पहले कर्व की टेंजेंट खींचेंगे। ये पहले कर्व की टेंजेंट है पी टी वन, ठीक है, और इसका स्लोप निकालेंगे। तो इसका स्लोप निकालने का तरीका क्या होता है, अब स्लोप बाद में बात करते हैं, पहले उसके बारे में बात बात करते हैं, और बाद में इस पॉइंट पर सेकंड कर्व की टेंजेंट खींचते हैं, ये टी टू। जरा ध्यान समझिएगा, पहले कर्व की टेंजेंट मान लेते हैं एक्स एक्सिस से साई वन एंगल बनाती है, अब कैसे निकालेंगे वो बात की बात है। और दूसरी टेंजेंट एक्स एक्सिस से जो बनाती है एंगल वो है साई टू, ठीक है। टेंजेंट और रेडियस वेक्टर के बीच के एंगल को कैसे इंडिकेट करते हैं, हमने टेन नहीं बोला है, किससे इंडिकेट करते हैं, फाई से इंडिकेट करते हैं ना। तो देखो पहले कर्व की ये टेंजेंट है, ये रेडियस वेक्टर से एंगल बना रही है, इसको हमने माना फाई वन, ठीक है, और सेकेंड वाली ये है, तो ये यहां से कितना हो गया फाई टू। अब बताओ दोनों टेंजेंट के बीच एंगल कितना है, सॉरी क्या बोल रहा हूं, हाँ दोनों टेंजेंट के बीच एंगल कितना है, ये दिख रहा है आपको, नहीं दिख रहा है, इसको हमने क्या मान लिया अल्फा, यही निकालना है आपको, नहीं समझे, यानी हमको अल्फा निकालना, यही अल्फा है। तो angle between the curve is equal to angle between the tangent, ये हम निकालेंगे, ठीक है, बिटवीन द टेंजेंट.
तो अब कैसे निकालेंगे, साफ साफ दिख रहा है अल्फा कैसे निकलेगा, फाइव टू में फाइव वन माइनस कर दो। अब इसका ले लो टेन, तो टेन अल्फा कितना हो जाएगा, tan phi two minus phi one, tan A minus B का फॉर्मूला लगा दो, tan phi two minus tan phi one upon one one plus tan phi two into tan phi one. बात समझ में आ गई होगी, नोट करिए। अब यहाँ दो केस आते हैं, स्पेशल केसेस आते हैं। स्पेशल केसेस क्या होते हैं कि बगैर अगर ये दोनों जो कर्व है ना वो परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट कर रहे हो तो, यानी दोनों के टेंजेंट के बीच एंगल कितना हो, 90 डिग्री, और परपेंडिकुलरली को थोड़ा स्टैंडर्ड भाषा में ऑर्थोगोनल कहते हैं, ठीक है। तो पहला मेन पॉइंट है कि if both the curve, both the curve intersect, intersect orthogonally, orthogonally भी कहते हैं, परपेंडिकुलरली भी, यानी 90 डिग्री होता है, तो अल्फा कितना हो जाएगा यहाँ पर, 90 डिग्री। जब आप अल्फा को 90 करोगे तो tan 90 की वैल्यू क्या होती है, इनफाइनाइट, यानी वन अपॉन जीरो। तो जब इसको यहाँ रखोगे तो ये आएगा tan phi one into tan phi two is equal to minus one, ये तो आएगा। और दूसरा केस है कि अगर दोनों कर्व, पहले फर्स्ट केस लिखिएगा, सेकंड केस क्या होगा कि अगर दोनों कर्व एक दूसरे को टच कर रहे हो, अब हम ये नहीं कहेंगे पर पैरेलल एक दूसरे को इंटर, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। दूसरा केस है if both the curve, both the curves touch each other, each other. जरा समझिएगा, टच का मतलब देखिए ये कर्व ऐसे टच कर रहे हैं, तो अगर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे इधर देखिए दोनों के टेंजेंट खींचोगे तो भैया सेम आएगी नहीं आएगी, एक ही तो टेंजेंट खींचेगी, तो अल्फा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और टेन अल्फा को जीरो करोगे तो यहाँ पर आएगा tan phi one is equal to tan phi two. तो ये दो केसेस आते हैं कि एक टच कर रहे हैं या जैसे या, या पैरेलल इंटरसेक्ट कर रहे हैं, पैरेलल तो नहीं बोलते हैं, नोट करिए। अब देखिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं। ये दो कर्व हैं, r is equal to A one plus cos theta और r is equal to B one minus cos theta. In curve का नाम है कार्डियोइड, ठीक है। अब आप जब थोड़ा और बड़े हो जाएंगे, अभी बड़े हो रहे हैं तो उसमें पढ़ाया जाएगा। कार्डियोइड क्यों दिया गया नाम बता दें। कार्डियोलॉजी सुना होगा आपने, किसके लिए होती है कार्डियोलॉजी? जो डिपार्टमेंट होता है उसका मतलब दवाई वाई का, किसके, किस इलाज के लिए होता है? हार्ट के लिए होता है।
जिसको हार्ट की दिक्कत होती है कार्डिक पेन कहा जाता है। तो एक्चुअली इसका शेप भी हार्ट की तरह बनता है, इसलिए इसका नाम कार्डियक रखा गया होगा। ये जब बनाएंगे ना तो ये ऐसे बनेंगे, ऐसे इसका शेप ऐसे, हार्ट ऐसा होता नहीं, बायोलॉजी वाले से बताते हैं, लेकिन जनरली पिक्चरों में तो ऐसे दिखाया जाता है, इसलिए इसको कार्डियाइड कहा गया होगा। तो ये जब आप, आपको ट्रेसिंग करनी नहीं है, मैं समझा रहा हूँ केवल आपको कि कार्डियाइड नाम क्यों दिया गया। अब देखो, अब इसका मतलब ये नहीं कि सर्किल का नाम बताएंगे तो सर को मारने वाला, तो ऐसा कुछ नहीं है, इसमें बाई चांस नाम फिट हो गया तो बता दिया। अब देखो हम क्या कैसे निकालते हैं, कर्व के दो पॉइंट जहां पे कर्व इंटरसेक्ट करता है तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर हमने कहा था टेंजेंट के बीच का एंगल निकालना है आपको, यही तरीका होता है ना। तो अभी हमने क्या टॉपिक बताया कि फाइव वन फाइव टू चाहिए, तो टेन फाइव वन निकालने का तरीका क्या हमने कल बताया था, R d theta upon d r होता है ना, कि अगर कोई टेंजेंट रेडियस वेक्टर के साथ फाइव एंगल बनाती है तो tan phi is equal to R d theta upon d r होता है, बताया था हमने। या हमने उल्टा किया था, इसको कॉट फाई लिख दिया था, तो one upon R d r upon d theta. अब इनमें से हम दो में से कौन सॉल्व करें, तो उसमें कुछ दिक्कत नहीं, बुक में देख लेंगे, जिस तरीके से सॉल्व होगा हम उतार देंगे। इसमें किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना आसान है, हम जानते हैं आर थीटा के टर्म में लिखा है, तो आर को हम थीटा के टर्म में आसान नहीं, हमें टाइम से मतलब नहीं, हम वहां पहले देखें ना क्या निकाल सकते हैं। तो हम आर को आसानी से थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो हम कहेंगे differentiating equation one with respect to theta, तो क्या आएगा, d r upon d theta is equal to a minus a sine theta आएगा, ये तो आएगा। अब हम मान लें <coughs> कि इसकी जो टेंजेंट है ना, इस कर्व की टेंजेंट रेडियस वेक्टर के साथ फाइव वन एंगल बनाती है। Let the tangent of this curve, tangent of this curve, diagram में हम भी जो है वो डायग्राम शो कर चुके हैं। This curve makes angle phi one, angle phi one with किसके साथ, रेडियस वेक्टर, रेडियस वेक्टर। तो टेन फाइव वन क्या होता है, अब आप कहेंगे भाई आपने तो d r upon d theta निकाला तो कॉट लगाइए, हमें रिक्वायरमेंट टेन की है ना, इसलिए हम लिख रहे हैं। तो टेन फाइव वन क्या होता है, R d theta upon d r. R बोले तो a one plus cos theta और इनटू, देखो d r by d theta निकाल चुके हैं, तो d theta upon d r क्या होगा, इसको पलट देंगे तो आएगा माइनस का ए साइन थीटा, ठीक है। अब इसको थोड़ा सॉल्व कर लिया जाए। देखिए आपने इंटर वगैरह में पढ़ा होगा इलेवेंथ में कि कॉस का सबसे बड़ा दुश्मन वन होता है, यानी वो अपना काम बाद में करेगा, पहले वन को पटक के मारेगा। तो कॉस का वो फार्मूला जो वन को काट दे, तो क्या होगा वन, कॉस का क्या लगाएंगे formula two cos square theta by two minus one. अब ये भाई साहब आ गए थीटा बाई टू फैमिली के, तो ये भी उसी में चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो माइनस साइन थीटा क्या लिखेंगे, two sine theta by two into cos theta by two. One से वन कट गया, टू से टू कट गया, कॉस से कॉस कट गया, क्या आ गया माइनस का कॉट थीटा बाई टू। पहुंचिए यहां तक। अगर हम इसको टेन में कन्वर्ट कर लें तो दोनों तरफ टेन टेन हो जाएगा, तो अपने आप फाइव वन निकल आएगा। तो इसको क्या ले सकते हैं, मतलब tan phi one is equal to, हम जानते हैं tan ninety plus theta cot theta होता है, तो इसको tan pi by two minus theta plus theta by two लिख सकते हैं। तो फाइव वन की वैल्यू क्या आ गई, pi by two plus theta by two. समझ में आई बात? तो ये फाइव वन निकल आया। ये फाइव वन क्या है, फाइव वन ये है कि ये कर्व है, अब ये पहला है दूसरा है ये हमको नहीं मालूम, ये कर्व ये वाला है क्या ये वाला है हमको नहीं मालूम है, और इसकी ये टेंजेंट है, ये रेडियस वेक्टर है, और ये इसके बीच का एंगल फाइव वन है, ठीक है। अब फाइव टू की बात कर लेते हैं, यहाँ तक पहुंच जाइए। तो फाइव वन अलग से नोट कर लेते हैं पहले, क्योंकि हमें जरूरत पड़ेगी ना। तो फाइव वन यहाँ नोट किए ले रहे हैं, phi one is equal to pi by two plus theta by two. अब देखिए सेकेंड कर्व को आ जाइए, सेकेंड कर्व को भी थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं। डिफ्रेंशिएटिंग, देखिए क्वेश्चन टफ नहीं है, लेकिन अब वहां तक याद रहे बहुत जरूरी है ना भैया, वहां तक याद रखना पड़ेगा ना। Equation two with respect to theta, तो क्या आएगा, d r by d theta is equal to, ये प्लस का आ जाएगा बी साइन थीटा, ठीक है। अब टेन फाइव टू, अब फाइव टू क्या है ये आप लिखेंगे, जैसे पहले हम क्या लिखा था कि radius vector makes angle phi one with the tangent of first curve, यहां लिख देंगे radius vector makes angle phi two. तो टेन फाइव टू क्या हमने बताया, r d theta upon d r, r बोले तो b one minus cos theta, और d theta upon d r क्या हो जाएगा, अपान में आ जाएगा बी साइन थीटा। फिर वन वन दुश्मनी, दुश्मनी क्या इसकी होगी, वन माइनस ये आएगा one plus two sine square. अभी हम बता देते हैं फॉर्मूला कहाँ से आया, ये आप जानते हैं। तो आएगा two sine theta by two into cos theta by two, two one से वन कट गया, टू से टू कट गया, एक साइन से साइन कट गया, तो ये क्या आ गया टेन थीटा बाई टू। यहाँ तो टेन फाइव टू है ना, तो फाइव टू की वैल्यू क्या आ गई, थीटा बाई टू, तो ये फाई टू आ गया थीटा बाई टू। अब हमको निकालना था एंगल ऑफ इंटरसेक्शन और उसको हमने क्या मान लिया, अल्फा। तो अल्फा इज इक्वल टू क्या हमने अभी बताया थोड़ी देर, अब बड़े में से छोटा माइनस करोगे ना भाई, आपको क्या मालूम कौन थीटा वन बड़ा है कि थीटा टू वो बड़ा है, तो फाइव वन बड़ा है ना, तो phi one minus phi two यानी कि पाई बाई टू। क्या प्रूफ होके आ गया कि ये आर्थोगोनली एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये है angle of intersection of two curves निकालने का तरीका। मतलब आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नहीं निकालना है, क्योंकि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो है वो आर का थीटा है, वो आर और थीटा के टर्म में भी वैल्यू भी आ रही है। करिए।